नमस्कार, आप देख रहे हैं clean news MP और मैं हूं आपके साथ महक कपूर। और वक्त हो चला है मध्य प्रदेश की खास खबरों का। सभी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। एमपी ऊर्जा मंत्री का बड़ा फैसला, अब ऑनलाइन जारी होंगे लाइसेंस, ये है प्रक्रिया। मध्य प्रदेश का हर विभाग तेजी से डिजिटलाइजेशन की तरफ आगे बढ़ रहा है। इसी कड़ी में अब ऊर्जा विभाग ने भी पेपरलेस गवर्नेंस की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाया है और विद्युत ठेकेदारों के लाइसेंस ऑनलाइन जारी किए जाने की व्यवस्था की है। आपको बता दें, मध्य प्रदेश का हर विभाग तेजी से डिजिटलाइजेशन की ओर बढ़ रहा है। आइए एक नजर डालते हैं जारी हुए सोने चांदी के नए दामों की ओर। जानते हैं भोपाल सराफा में क्या है कीमतें। त्योहार के सीजन में देश भर के सराफा बाजारों में रौनक नजर आती है। इस दौरान सोने और चांदी के दाम सबसे ज्यादा चर्चाओं में रहते हैं। मध्य प्रदेश में इस महीने सोने चांदी के दामों में हलचल नजर आई है। बैंक बाजार डॉट कॉम के अनुसार शनिवार को मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में चौबीस कैरेट सोने के दाम सैंतालीस हजार तीन सौ तीस रुपए प्रति दस ग्राम रहे। वहीं एक किलो चांदी आज पैंसठ हजार दो सौ के हिसाब से बिकेगी। अगली खबर मध्य प्रदेश से, जहां इस शहर में बन रहा है उड़ता जंक्शन। मध्य प्रदेश के कटनी में एक ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है जिस पर यकीन करना मुश्किल है। यहां पर उड़ता जंक्शन बन रहा है। यह उड़ता जंक्शन छह सौ से ज्यादा पिलर पर बनेगा। सूत्र की माने तो ये एक ऐसा रेलवे ओवरब्रिज होगा जो झलवारा कंटगी से मझगवां तक बनाया जाएगा। और एक बड़ी खबर जिसके अनुसार महंगे हुए petrol डीजल के खिलाफ प्रदर्शन, पटाखा बम फोड़े। petrol डीजल के दाम बढ़ोतरी और महंगाई के विरोध में युवा कांग्रेस प्रदेश सचिव शालू पुरोहित, जिलाध्यक्ष आशीर्वाद शर्मा ने अपने साथियों के साथ सांसद सांध्य राय के बंगले का घेराव किया। युवा कांग्रेस नेता पहुंचे तब सांसद बंगले में नहीं थे। ऐसे में नेताओं के बंगले के बाहर नारेबाजी कर गेट पर ज्ञापन चस्पा कर दिया गया। आइए एक नजर डालते हैं सीएम शिवराज सिंह चौहान की ओर, जिन्होंने कहा घर बैठे सिटीजन पोर्टल पर दर्ज कराएं एफ आई आर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मध्य प्रदेश में आमजन घर बैठे सिटीजन पोर्टल पर ई एफ आई आर दर्ज करा सकेंगे। सरकार द्वारा नागरिकों को सुविधा उपलब्ध कराने के लिए नित नए प्रयास किए जा रहे हैं। इतना ही नहीं, मुख्यमंत्री जन कल्याण और स्वराज के बीस वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर आयोजित समारोह में सिटीजन पोर्टल के लोकार्पण समारोह में बोल रहे थे। अब अगली खबर कृषि विभाग से, जहां मुख्यमंत्री कोविड उन्नीस योजना के तहत बाईस सदस्यों को मिली अनुकंपा नियुक्ति। परिवारों के पात्र सदस्यों को गुरुवार को जिला मुख्यालयों पर जनप्रतिनिधियों द्वारा नियुक्ति पत्र सौंपे गए। उक्त नियुक्तियां मुख्यमंत्री कोविड उन्नीस अनुकंपा नियुक्ति योजना अंतर्गत की गई है। यह सवाल यह है कि ग्वालियर में अभी अनुकंपा नियुक्ति की कतार लंबी है, जबकि यहां दो अनुकंपा नियुक्ति के ही पत्र सौंपे गए हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, जिसके अनुसार अब महिलाएं चलाएंगी राशन की दुकान, जाने कैसे। सार्वजनिक वितरण प्रणाली में उचित मूल्यों की दुकानों के क्रियान्वयन में महिला स्व सहायता समूह को भी भागीदारी बनाया जाएगा। समूह की महिलाओं को भी उचित मूल्य की दुकानों का संचालन सौंपा जाएगा। गौर देने वाली बात यह है कि नवीन परिवारों का सत्यापन कर उन्हें राशन उपलब्ध कराने की कार्रवाई भी तत्परता से की जाएगी। आपको बता दें, ये निर्देश प्रमुख सचिव खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण फैज अहमद किदवई ने शुक्रवार को ग्वालियर के मोती महल में आयोजित बैठक में दी।
और एक बड़ी खबर यू पी एस सी से, जहां परीक्षा होगी दस अक्टूबर को, बत्तीस केंद्रों पर पिचासी सौ विद्यार्थी होंगे शामिल। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा सिविल सेवा प्रीलिम्स परीक्षा दस अक्टूबर को आयोजित की जानी है। विद्यार्थियों की समस्याओं का समाधान करने के लिए कंट्रोल रूम की स्थापना शनिवार को हो चुकी है। इतना ही नहीं, यहाँ विद्यार्थी फोन लगवाकर अपने केंद्र की लोकेशन का पता भी कर सकेंगे। समय प्रबंधन में भोपाल रेल मंडल ने किया कमाल, पहली बार ठीक वक्त पर चली तीन सौ निन्यानवे ट्रेनें। सालों की मेहनत के बाद भोपाल रेल मंडल के रेल कर्मियों ने आखिरकार वह मुकाम हासिल कर लिया जिसका लंबे समय से इंतजार था। इन्होंने सात अक्टूबर को तीन सौ निन्यानवे ट्रेनें तय समय से चलाकर समय पालन के लक्ष्य को हासिल करा है। आपको बता दें, इनमें दो सौ मेल व एक्सप्रेस ट्रेनें और एक सौ निन्यानवे माल परिवहन करने वाली रेलगाड़ियां शामिल हैं। अगली खबर मौसम विभाग से, जिसके अनुसार मानसून की विदाई पर नहीं छलका बादलों से पानी, अभी झेलना होगा गर्मी का टॉर्चर, बीस अक्टूबर के बाद ही मिलेगी राहत। शहर से मानसून की औपचारिक विदाई हो गई है। शुक्रवार को संभाग के पांच जिलों में विदाई घोषित हो जाएगी। हालांकि अभी लोगों को दस दिनों तक गर्मी का सामना करना पड़ेगा। न्यूनतम तापमान इक्कीस डिग्री सेल्सियस से करीब रहा और अधिकतम तापमान पैंतीस से छत्तीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। इस कारण मौसम में ज्यादा ठंडक नहीं आएगी, लेकिन बीस अक्टूबर के बाद मौसम में बदलाव शुरू हो जाएंगे। तो ये थी दिन भर की दस बड़ी और अहम खबरें। डेली ऐसी अपडेट रहने के लिए clean news MP को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही आपकी न्यूज कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक भी करें। धन्यवाद।